Welcome, salam, namaste and hello friends. I am Shainaz and you all are watching Cook with Shainaz. हर किसी को chicken बहुत पसंद आता है, लेकिन अगर कोई बच्चे से पूछो क्या खाओगे तो बस यही आंसर मिलेगा, butterchicken. जी हाँ, सही पहचाना। आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे butterchicken. तो चलिए एक नज़र INGREDIENTS पे हो जाए। ये है पाव किलो यानी 250 ग्राम्स Boneless Chicken, 1 medium size onion जिसे पीसेस में स्लाइस किया गया है, 2 medium size Tomatoes है, 4 कश्मीरी सूखा रेड चिली है, 2 टेबलस्पून दही है जिसे ड्रेन किया है छलनी में, यानी इसे आप हंग curd बोल सकते हैं। 9 से 10 काजू के पीसेस है, 2 tablespoon ginger garlic paste है, थोड़ी सी शुगर है, थोड़ा सा butter है, नमक स्वाद अनुसार, 1 teaspoon Kashmiri red chilli powder, half lime juice, थोड़ी सी कसूरी मेथी, सूखे गरम मसाले और 1-2 तेज पत्ता और थोड़ा सा oil कुकिंग के लिए। एज सिर्फ butter डालेंगे तो butter जल जाता है, तो थोड़ा सा oil डाल के butter डालना पड़ता है। सो फ्रेंड्स, अब हम मैरिनेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम हाफ टी स्पून Salt डालेंगे। एज हाफ टी स्पून Salt हमें बाद में डालना है। अब इसमें हम 2 टीस्पून ginger garlic paste डालेंगे। Ginger garlic paste डालेंगे। उसके बाद हम इसमें 1 teaspoon Kashmiri red chilli powder डालेंगे, जिससे हमें बहुत अच्छा रेड butterchicken कलर आता है। उसके बाद हम डालेंगे 2 teaspoon hung curd, 2 teaspoon full of hung curd डालते हैं। इसके बाद हम डालेंगे हाफ नींबू का रस। अब हम इसे और थोड़ा सा हमें इसे कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके डालनी है ताकि इसमें बहुत अच्छी फ्रेग्रेंस आ जाए। अब हमें इसे अच्छे से मैरिनेट करना है। अच्छे से सब जगह मैरिनेट करना है ताकि सारे मसाले chicken के अंदर जाए और अच्छा सा फ्लेवरफुल टेस्ट आ जाए।
बहुत अच्छे से मिक्स करिए, ऊपर नीचे करिए, मिक्स करिए ताकि सारे मसाले सब साथ में हो जाए और chicken के अंदर तक सारे मसाले घुल मिल जाए। इसे हम मैरिनेशन करने के बाद हम इसे अब हमें इसे साइड में रखना है। तकरीबन एक घंटा आप इसे रख सकते हो। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो ज़्यादा टाइम के लिए रखिए, अगर कम टाइम है तो आप कम टाइम के लिए भी रख सकते हो। अब हम इसे साइड में रखते हैं मैरिनेशन का। अब एक पैन लीजिए, उसमें थोड़ा सा हम इसमें Oil डालेंगे। Oil डालते ही Oil के साथ साथ हमें थोड़ा सा Butter भी डालना है ताकि Butter जल ना जाए। तो Oil के साथ ही Butter डालना है। हम थोड़े हेल्थ कॉन्शियस है, इसीलिए हम Butter कम यूज़ कर रहे हैं। अब इसमें हमें डालना, थोड़ा सा Butter मेल्ट होते ही हमें इसमें बाकी के दूसरे मसाले डालने हैं। सबसे पहले हम Onion डालेंगे जिसे हमने चॉप करके रखा है। इसे सॉर्ट करते हैं Onion को, और Onion के बाद अब इसमें हमें अब इसमें हमें Tomatoes डालने हैं। टू medium size Tomatoes है ये, जिसे हमने चॉप करके रखा है। अब इसमें हम नौ दस काजू के सीड्स डालेंगे और इसके बाद इसका मेन इंग्रेडिएंट है लाल सूखे Kashmiri मिर्च, जिससे इस butterchicken को बहुत अच्छा सा कलर आएगा। इस Tomatoes को सॉफ्ट कर, करने के लिए हमें इसे अच्छे से सॉफ्ट करना है ताकि Tomatoes और बाकी के चीज़ अच्छे से मशी हो जाए। बाद में इसे हमें ठंडा करना है ताकि हमें इसे ठंडा होने के बाद इसे ग्राइंड करना पड़ेगा। अब हम इसको साइड में रखते हैं, इसे साइड में रखेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं। अभी हम ग्रिलर रखेंगे और ग्रिलर को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। अब इसके बाद हमें इसमें थोड़ा सा Oil डालना पड़ेगा ताकि हमारी जो मैरिनेटेड chicken है, जो हमने स्टार्टिंग में मैरिनेशन किया है, उसे हम फ्राई करेंगे। अब हम ग्रिलर गरम हो गया है, आप फ्राइंग पैन भी ले सकते हो, जो भी आपके पास मौजूद है घर में आप वो ले सकते हो। हम इधर ग्रिल पैन लिए हैं ताकि वो chicken के पीसेस पे अच्छे से ग्रिल मार्क्स आ जाए। तो ग्रिलर पे अब हम Oil गरम हो चुका है, गैस आपको मीडियम या स्लो रखना है और सारे chicken के पीसेस हमें फ्राई करने हैं। स्लोली स्लोली आप डालिए chicken के सारे पीसेस ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए। फ्रेंड्स प्लीज़ आप बड़े गैस पे मत रखिए ताकि नहीं तो वो अंदर से कच्चा रह जाएगा और बाहर से दिखेगा कि ये बन गया है। इसीलिए इसको स्लो फ्लेम पे रखिए और इसे अच्छे से फ्राई होने दीजिए।
सारे पीसेस हम डाल रहे हैं ग्रिलर पे ताकि एक साथ सारे पीसेस ग्रिल हो जाए, फ्राई हो जाए। अंदर तक पकना है, जूसी बननी है chicken, ताकि जब हम खाएं तो बहुत मज़ा आए। हमारे घर में थोड़े बड़े पीसेस पसंद करते हैं, इसीलिए हमने बड़े पीसेस रखा है। अगर आप छोटे पीसेस चाहते हो तो आप छोटे पीसेस भी बना सकते हो। हमारे घर में थोड़े बड़े पीसेस पसंद करते हैं, इसीलिए हमने थोड़े बड़े पीसेस रखे हैं। अच्छे से फ्राई कीजिए ताकि अंदर तक chicken अच्छे से गल जाए। देखिए अच्छे से फ्राई हो रही है chicken, बहुत अच्छे से इसे अच्छे से उसे फ्राई करनी है ताकि अच्छे से पूरी गल जाए। अब देखिए अभी हमें उसे टर्न करना है। अब हम लेंगे और इसे टर्न करेंगे ताकि दूसरी साइड भी अच्छे से पक जाए। अब हम टर्न करेंगे ताकि अब हम टर्न कर रहे हैं दूसरी साइड पे। देखिए बहुत अच्छे ग्रिल मार्क्स आए हैं। अब हम सारे पीसेस को टर्न करेंगे अच्छे से ताकि दूसरी साइड भी अच्छे से गल जाए। और फिर पकने के बाद हम हमें इसे मसाले में डालेंगे। जब मसाला हमारा ग्राइंड ग्राइंडर में डाल के जब मसाला रेडी हो जाएगा, इसे ठंडा करेंगे थोड़ी देर के लिए और फिर हम उसे मसाले में पकाएंगे। देखिए अब सारे पीसेस टर्न हो चुके हैं। इसे थोड़ी देर दूसरे साइड से भी गलाना है ताकि अच्छे से फ्लेवरफुल और जूसी chicken रेडी हो जाए। सारे पीसेस अब रेडी हो चुके हैं। अब हम थोड़ी देर के बाद इसे साइड में रख देंगे। अब रेडी हो गए हैं पीसेस। अब हम इसे साइड में रखते हैं। देखिए कितने अच्छे से गल गए हैं, कितने अच्छे से बन गए हैं। ग्रिल मार्क्स भी आए हैं सारे पीसेस पे। अब हम इसे साइड में रखते हैं। अब हम मसाले ठंडे हो गए हैं, ग्राइंडर में डालेंगे ताकि इसे हम ग्राइंड करें। देखिए थोड़ी सी अभी भी गर्म है, मैं इसे पीस रही हूँ, लेकिन आप फ्रेंड्स प्लीज़ पूरा ठंडे होने के बाद ही पीसिए। हम रोज़ बनाते आते हैं, इसीलिए इसीलिए हम थोड़ा सा गर्म भी पीस लेते हैं। देखिए कितना ब्यूटीफुल कलर आया है। ये सब वो चार सूखे Kashmiri मिर्च का कलर है। बिल्कुल कलर मत डालिए, ऐसे ही काशी, Kashmiri मिर्च पे ये मसाला बनता है, बहुत बेहतरीन कलर आता है। और जब हम Oil और Butter में इसे भूनेंगे और भी कलर ये गहरा हो जाएगा और बहुत फ्लेवरफुल हो जाएगा। अब थोड़ा सा Oil डालते हैं, ज़्यादा Oil नहीं डालेंगे, थोड़े से हेल्थ कॉन्शियस है। अब इसमें हम डाल रहे हैं दो तेज पत्ते और जो गरम मसाला हमने रखा था दालचीनी, लौंग, काली मिर्च वो डालेंगे। गरम मसाले को थोड़े से सॉर्ट करेंगे। देखिए गरम मसाला सॉर्ट हो रहा है। अच्छे से गरम मसाले को सॉर्ट कीजिए और इसके बाद हम डालेंगे जो मसाला रेडी हो चुका है उसे हम फ्राई करेंगे। अब ये मसाला लीजिए और अब हम इसमें डाल रहे हैं, सारा मसाला डालिए। मिक्सर के साइड वाइड में जो बचता है उसे भी थोड़ा पानी लेकर मसाला धो के मिक्सर पूरा डालिए ताकि अच्छे से मसाला रेडी हो जाए। अब हम इसमें मसाला निकाल रहे हैं साइड से, पूरा मसाला जो मिक्सर के साइड में लग रहा है उसे हम अच्छे से निकाल रहे हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि वो मसाला मसाला अच्छे से पक जाए। थोड़ा सा butter भी डालेंगे, थोड़ा सा Salt भी डालेंगे ताकि ये सब मसाले अच्छा, मसाले में बहुत अच्छा एक फ्लेवर आ जाए। हम सारा मसाला ले लिए हैं, मिक्सर से डाल दिए हैं। देखिए अब इसमें हम अच्छे से फ्राई करेंगे, Oil में भूनेंगे। आप अगर ज़्यादा Oil और butter पसंद करते हो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो। आपके घर में जैसे लोग को पसंद आता है वैसा डालिए। हम थोड़ा कम डालते हैं Oil और butter. अब हम इसमें अब हम इसमें Salt डाल रहे हैं ताकि आधा पहले टीस्पून डाले थे, अब इसमें हाफ टी स्पून और Salt डाले हैं ताकि एग्जैक्ट प्रपोर्शन हो जाए। देखिए butter में भी थोड़ा सा Salt होता है, अब butter डाल रहे हैं तो Salt आप एग्जैक्ट प्रपोर्शन में ही डालिए। अब butter डाले हैं क्योंकि ये butterchicken है तो थोड़ा सा butter तो बनता ही है, एकदम एक्सेस नहीं लेकिन थोड़ा सा। देखिए butter डालते ही साथ उसका कलर और गहरा हो गया है और बहुत अच्छे से मसाला बन गया है। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाला अच्छे से भुन जाए। मसाला अच्छे से भुना गया है। अब हम chicken के पीसेस उसमें डाल रहे हैं और सारे मसाले के साथ डालिए ताकि वो मसाला बहुत फ्लेवरफुल है। सारे मसाले में उसका पूरे मसाले का टेस्ट आ रहा है, तो इसीलिए सारे मसाले के साथ डालिए ताकि ये पूरा एक जान हो जाए और ये पूरा बहुत फ्लेवरफुल हो जाए, खुशबूदार। अभी पूरे किचन में इसकी महक इतनी हो गई है कि कि खुशबूदार, एकदम रूम खुशबूदार हो गया है पूरा किचन। आप देखिए बहुत अच्छे से बन गया है। अब इसे हम दम दे रहे हैं। वाटी में कोयला गरम किए हैं, उसके अंदर कोयले कोयला डाले हैं। अब इसमें थोड़ा सा Oil डालेंगे और उसे बंद करेंगे ताकि वो बारबेक्यू का फ्रेगरेंस आ जाए और पूरा दम पूरा फ्लेवर्स chicken और उसके मसाले में आ जाए। देखिए पूरा साइड से ऑयल छूट गया है, butterchicken रेडी हो गई है। अब हम ये कोयले की वाटी निकालेंगे और चले, चलिए अब हम इसे सर्व करेंगे। देखिए फ्रेंड्स कितना बेहतरीन कलर आ गया है, butterchicken बन गया है। प्लीज़ आप इसे ट्राई कीजिए और प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि ये कैसा लगा आपको। प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और keep smiling, be happy, take care, be safe. Thank you and bye bye friends.